नमस्कार। B.Com.Part First के ABST विषय के पेपर बिजनेस Statistics यानी व्यावसायिक सांख्यिकी के संबंध में इस वीडियो में जो टॉपिक हम आज पढ़ेंगे वह है फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन, जिसमें Cumulative Frequency के बारे में हम बात करेंगे, यानी आवृत्ति वितरण, जिसमें संचयी आवृत्तियों के बारे में हम चर्चा करेंगे। संचयी आवृत्ति, Cumulative Frequency। जब विभिन्न वर्गों की अलग-अलग आवृत्तियों को इस प्रकार लिखा जाता है कि अगले वर्ग की आवृत्ति में पिछले वर्ग की आवृत्ति सम्मिलित हो तो उसे संचयी आवृत्ति कहते हैं। यानी क्रमशः आवृत्तियों को एक दूसरे से प्लस करते जाएं, तब जो इस प्रकार से आवृत्ति वितरण प्राप्त होता है वो संचयी आवृत्ति वितरण प्राप्त होता है। कुछ सांख्यिकीय मापों की गणना करते समय श्रेणी की आवृत्तियों को संचयी बनाना पड़ता है, तो इसके लिए प्रारंभ से आवृत्तियों को एक दूसरे में जोड़ते, क्रमशः जोड़ते चले जाते हैं और इस प्रकार से जो आवृत्ति वितरण प्राप्त होगा वो संचयी आवृत्ति वितरण प्राप्त होता है। कभी-कभी या कई बार प्रश्न में हमें संचयी आवृत्ति वितरण ही दिया हुआ होता है। जब आवृत्ति या समंक श्रेणी में ऊपरी सीमा से पहले यानी अपर लिमिट से पहले less than, below, under, up to, not exceeding than या निचली सीमा के साथ over, above, exceeding than, more than आदि शब्दों का प्रयोग किया जाता है, तो ये समझना चाहिए कि ये जो आवृत्ति वितरण है वह संचयी ही होगा, यानी पहले से ही वो संचयी आवृत्ति वितरण दिया हुआ है। देखिए प्रस्तुत उदाहरण में किस प्रकार से आवृत्तियों को संचयी बनाया गया है। इसमें क्लास इंटरवल दिए गए हैं 100 से 200, 200 से 300, 300 से 400, 400 से 500, 500 से 600 और 600 से 700। इनकी आवृत्तियां क्रमशः हैं 2, 9, 15, 20, 34 और 40। अब इन आवृत्तियों को संचयी जब बनाएंगे तो प्रारंभ से क्रमशः इन आवृत्तियों को एक दूसरे में जोड़ते चले जाएंगे। प्रथम वर्ग की आवृत्ति तो ज्यों की त्यों ही रहेगी, वो 2 ही रहेगी। इसके बाद अगली जो आवृत्ति है 9, वो 2 में हम प्लस कर देंगे, जोड़ देंगे, तो 200 से 300 की संचयी आवृत्ति आएगी, वो आएगी 11।
फिर अगला जो वर्ग है 300 से 400, उसकी आवृत्ति 15 है। इस 15 को हम अब 11 में जोड़ देंगे तो जो तीसरे वर्ग है 300 से 400 उसकी आवृत्ति आ जाएगी 26। इसके बाद जो 400 से 500 का वर्ग है उसकी आवृत्ति 20 है और 20 को हम इस 26 में जोड़ देंगे तो कुल आवृत्ति जो संचय आवृत्ति है वो हो जाएगी 46। और उसके बाद अगला जो वर्ग है 500 से 600 उसकी आवृत्ति है 34। इस 34 को हम 46 में प्लस कर देंगे तो इस वर्ग की संचय आवृत्ति है वह हो जाएगी 80। और 600 से 700 का अंतिम वर्ग है उसकी आवृत्ति है 40, तो इसे हम 80 में जोड़ देंगे तो जो संचय आवृत्ति है वो हो जाएगी 120। इस प्रकार जो कुल आवृत्तियों की संख्या है यानी आवृत्तियों का योग है वह है 120 है, यानी अंतिम जो संचय आवृत्ति है वो कुल आवृत्तियों का योग बताती है, यानी कुल नंबर ऑफ आइटम्स यहाँ पे हमें बताती है। इसी प्रकार आप देखिए अगला जो उदाहरण है उसमें लेस देन में जो Cumulative Frequency है वो दी गई है कि less than rupees one twenty, less than one forty, less than one sixty, less than one eighty और लेस देन टू हंड्रेड। यहाँ पर जो आवृत्ति है वो हमें संचयी ही दे रखी है, क्योंकि जैसे मैंने पहले बताया कि अगर जो श्रेणी है उसमें वर्ग की ऊपरी सीमा यानी अपर लिमिट के साथ लेस देन का प्रयोग होता है तो वहाँ पर जो आवृत्ति है वो संचयी ही दी हुई होती है। तो ये जो आवृत्ति वितरण है ये संचयी वितरण है वो दिया गया है। इसी प्रकार जो आगे दूसरा आगे इसमें दिया गया है उदाहरण मोर देन में, तो मोर देन है वो वर्ग की निचली सीमा के साथ जुड़ा हुआ है, यानी जो मोर देन है वर्ग की निचली सीमा के साथ दिया गया है। तो more than hundred, more than one twenty, more than one forty, more than one sixty, more than one eighty. तो ये जो आवृत्ति वितरण है ये भी संचयी ही, पहले से ही संचयी बनाकर दिया हुआ है। तो यहाँ पर जब भी आपके सामने कोई प्रश्न आए जिसमें वर्ग की ऊपरी सीमा के साथ less than, below, under, up to, not exceeding than जुड़ा हुआ हो, या निचली सीमा के साथ over, above, exceeding than, more than आदि शब्दों का प्रयोग हुआ है, तो वहाँ पर यह समझना चाहिए कि जो आवृत्तियाँ हैं उस श्रेणी की जो आवृत्तियाँ हैं वह संचयी हैं।
अब हम आगे देखते हैं संचयी आवृत्तियों को सामान्य आवृत्तियों में बदलना। यानी अगर आवृत्तियाँ संचयी दी हुई हैं तो उनसे वास्तविक या सामान्य आवृत्तियाँ कैसे ज्ञात करेंगे? क्योंकि बहुत सारे जो सांख्यिकीय माप हैं, उनमें हमें वास्तविक आवृत्तियों की ज़रूरत होती है। इसलिए यदि संचयी आवृत्ति श्रेणी दी हुई है, जो क्रमवार घटती हुई या बढ़ती हुई होगी, यदि आवृत्तियाँ घटती हुई हैं तो अंतिम वर्गांतर की आवृत्ति ज्यों की त्यों रखी जाएगी, यानी वो की वो ही रखी जाएगी, और ऊपर वाले वर्गांतर की आवृत्ति में से निचले वर्गांतर की आवृत्ति को घटाया जाएगा। और संचयी आवृत्तियों का क्रम बढ़ता हुआ है तो प्रथम आवृत्ति यानी प्रथम वर्ग की आवृत्ति है वो ज्यों की त्यों रहेगी, और प्रत्येक अगले संचयी आवृत्ति में से पिछली संचयी आवृत्ति को घटाया जाएगा। इस प्रकार से हम प्रत्येक वर्ग की वास्तविक आवृत्ति ज्ञात कर लेंगे। आपके सामने एक उदाहरण है जो संचयी आवृत्तियों के संबंध में है, जिसमें मार्क्स दिए हैं और नंबर ऑफ स्टूडेंट्स दिए हैं। तो जो नंबर ऑफ स्टूडेंट्स है वो उनकी आवृत्तियां हैं। तो यहाँ पर जो मार्क्स है वो मोर देन सेवेंटी परसेंट है, मोर देन सिक्सटी परसेंट है, मोर देन फिफ्टी परसेंट है, मोर देन फोर्टी परसेंट है, मोर देन थर्टी परसेंट है और मोर देन ट्वेंटी परसेंट है। जैसा कि मैंने बताया आपको कि अगर निचली सीमा के साथ यानी वर्ग की निचली सीमा के साथ मोर देन लगा हुआ है या ओवर है या अबव है तो जो आवृत्तियां हैं वह वहाँ पे संचयी ही होंगी, यानी श्रेणी की जो आवृत्तियां हैं वो संचयी दी हुई होती हैं और हमें वास्तविक आवृत्तियां ज्ञात करनी पड़ती हैं। तो यहाँ पर जो वास्तविक आवृत्तियां हैं वो ज्ञात करने के लिए सबसे पहले हम जो वास्तविक वर्ग है वो ज्ञात करेंगे। तो वर्ग कैसे बनेंगे? जैसे पहला वर्ग बनेगा मोर देन सेवेंटी परसेंट है तो सेवेंटी से मोर देन कहाँ तक लेंगे? अब यहाँ पे देखिए मोर देन सेवेंटी फिर मोर देन सिक्सटी, तो यहाँ पर जो क्लास इंटरवल चल रहा है वो दस का चल रहा है, यानी वर्ग विस्तार है वो दस का है। तो हम जो सत्तर से ऊपर जो लेंगे मूल्य है वो लेंगे अस्सी, यानी सत्तर से अस्सी का एक वर्ग बनेगा सबसे पहले। इसी प्रकार फिर साठ से सत्तर का वर्ग बनेगा, फिर पचास से साठ, चालीस से पचास, तीस से चालीस और बीस से तीस। इस प्रकार से ये वास्तविक वर्ग है बन जाएंगे। अब यहाँ पे जो आवृत्तियाँ दी गई हैं, जैसा कि आपने आप देख रहे हैं कि यहाँ पर आवृत्तियाँ हैं वो बढ़ते हुए क्रम में हैं। तो अगर बढ़ते हुए क्रम में आवृत्तियाँ हैं, संचयी आवृत्तियाँ बढ़ते हुए क्रम में हैं, तो प्रथम वर्ग की आवृत्ति को ज्यों का त्यों रखेंगे, यानी वही रहेगी, और आगे की आवृत्तियां ज्ञात करने के लिए हम अगले वर्ग की आवृत्ति में से पिछले वर्ग की आवृत्तियों को, यानी अगले वर्ग की संचय आवृत्ति में से पिछले वर्ग की संचय आवृत्तियों को घटाते चले जाएँगे। तो इस प्रकार से जैसे सत्तर से अस्सी का पहला वर्ग है, उसकी आवृत्ति तो सात ही रहेगी। इसके बाद अगला जो वर्ग है साठ से सत्तर तो इसकी वास्तविक आवृत्ति ज्ञात करने के लिए इसकी संचय आवृत्ति में से इसे पहले वाले वर्ग की संचय आवृत्ति को घटाते चले जाएँगे। तो यहाँ पर जो इसकी संचय आवृत्ति है वो है अट्ठारह अट्ठारह में से सात माइनस करेंगे तो साठ से सत्तर के वर्ग की आवृत्ति आ जाएगी ग्यारह। इसी प्रकार फिर पचास से साठ वाले वर्ग की संचय आवृत्ति है चालीस तो इसमें से हम इससे पहले वाले वर्ग यानी साठ से सत्तर वाले वर्ग की आवृत्ति घटा देंगे। साठ से सत्तर वाले वर्ग की आवृत्ति है, संचय आवृत्ति है वो है अट्ठारह तो चालीस में से जब अट्ठारह माइनस करेंगे तो पचास से साठ वाले वर्ग की आवृत्ति आ जाएगी बाईस। इसी प्रकार से फिर चालीस से पचास वाले वर्ग की आवृत्ति ज्ञात करेंगे तो चालीस से पचास वाले वर्ग की आवृत्ति संचय आवृत्ति है चालीस, और उससे पहले वाले वर्ग यानी पचास से साठ वाले वर्ग की संचय आवृत्ति भी चालीस है तो चालीस में से चालीस माइनस करेंगे तो पचास चालीस से पचास वाले वर्ग की जो आवृत्ति है, वास्तविक आवृत्ति वो आएगी शून्य। इसी प्रकार फिर तीस से चालीस वाले वर्ग की आवृत्ति ज्ञात करेंगे तो तीस से चालीस वाले वर्ग की संचय आवृत्ति है पचपन पचपन में से इसे पहले वाले वर्ग यानी चालीस से पचास वाले वर्ग की संचय आवृत्ति घटा देंगे तो पचपन में से चालीस घटाएँगे तो इसकी आवृत्ति आ जाएगी पंद्रह। और इसी प्रकार लास्ट जो वर्ग है बीस से तीस, इस वाले वर्ग की आवृत्ति ज्ञात करेंगे तो इसकी जो संचय आवृत्ति है वो है साठ, और इससे पहले वाले वर्ग यानी तीस से चालीस वाले वर्ग की संचय आवृत्ति है पचपन तो साठ में से पचपन माइनस करेंगे तो इस प्रकार से जो वास्तविक आवृत्ति है वो पाँच आ जाएगी। तो इस प्रकार से आपने देखा कि जो संचय आवृत्तियाँ हैं अगर वो बढ़ते हुए क्रम में हैं तो प्रथम वर्ग की आवृत्ति तो वही वो ही रहेगी जो कि तो ही रहेगी जो दे रखी है, और बाकी फिर अगले आगे वाले वर्गों की आवृत्तियाँ वास्तविक आवृत्तियाँ ज्ञात करने के लिए जिस वर्ग की संचय आवृत्ति है उसमें से उससे पहले वाले वर्ग की संचय आवृत्ति को माइनस कर देंगे। संचयी आवृत्तियों से वास्तविक या सामान्य आवृत्तियाँ ज्ञात करने के संबंध में एक और इलस्ट्रेशन आपके सामने है, जिसमें जो इसमें भी संचयी आवृत्तियाँ हैं वो बढ़ते हुए क्रम में ही दे रखी हैं। तो यहाँ पर जो वर्ग बनेंगे वो बताए गए हैं 10 से 20, 20 से 30, 30 से 40, 40 से 50 और 50 से 60 के वर्ग वो बनेंगे। और जो वास्तविक आवृत्तियाँ हैं उस वो भी पूर्व की तरह ही बनेंगी, क्योंकि यहाँ पर भी जो संचय आवृत्तियाँ हैं वो बढ़ते हुए क्रम में हैं। तो उसमें प्रथम वर्ग की आवृत्ति तो ज्यों की त्यों ही रखेंगे, तो जो पंद्रह है वही रहेगी। आगे के वर्गों की आवृत्तियाँ ज्ञात करने के लिए जिस वर्ग की वास्तविक आवृत्ति ज्ञात करनी है उस वर्ग की संचय आवृत्ति में से उससे पहले वाले वर्ग की संचय आवृत्ति को घटाते चले जाएँगे।
इस प्रकार आपने देखा कि किस प्रकार संचय आवृत्तियों से वास्तविक आवृत्तियाँ बनाते हैं। यहाँ पर महत्वपूर्ण बात यही याद रखनी है आपको कि आवृत्तियों का क्रम किस प्रकार का है। अगर आवृत्तियाँ बढ़ते हुए क्रम में हैं तो प्रथम वर्ग की आवृत्ति तो संचय आवृत्ति है, वही वास्तविक आवृत्ति रहेगी। अन्य वर्गों की वास्तविक आवृत्तियाँ ज्ञात करने के लिए जिस वर्ग की संचय जिस वर्ग की आवृत्ति ज्ञात करनी है, उस वर्ग की संचय आवृत्ति में से उससे पहले वाले वर्ग की संचय आवृत्ति को घटाते चले जाएँगे। अगर आवृत्तियाँ घटते हुए क्रम में हैं तो अंतिम जो वर्ग है उसकी आवृत्ति तो ज्यों की तो ही रखेंगे, यानी उसकी जो वास्तविक आवृत्ति है वो संचय आवृत्ति के बराबर ही होती है। अन्य वर्गों की आवृत्तियाँ ज्ञात करने के लिए जिस वर्ग की वास्तविक आवृत्ति ज्ञात करनी है, उस वर्ग की संचयी आवृत्ति में से उसके आगे वाले वर्ग की संचयी आवृत्ति को घटाते चले जाएँगे।